नमस्कार बिहारी नुजमा आपका स्वागत है मरत्म सेन भारती आज हम बात करेंगे प्रदेश में बाढ़ हो लेकर फलोशी देश नेपाल में लगातार भारी बारिस के कारण खोसी नदी में बाढ़ से तबाही के हालात सुरू हो गए हैं सुपावल के निर्मली अनमंडल छेतर में खोसी तबंद की भी तरब से कई गवों में बाढ़ का पानी तेजी से फैल रहा है कई घरों में बाढ का पानी घुस गया है वही जरावली हरियाली में कई खेतों में पानी घुस गया है जिससे की खेत में लगी फसले डूब गई हैं एक तरह से कहलें की बरबाद हो गई हैं बाढ़ के कारेंट जगा जगा शुरुच्छा बांध है और असपरों में कटाव हो रहा है हला कि सुरुच्छा तटवन्थ पर असपरों पर कटाव को रोकने के उधेस से जल स्भातन विभाग की टीम काम कर रही है और जगा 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 काटाव, निरोधी काम भी यूद अ पर की जा रहा है अलाकी ज़रान लोगों को काफी परिसानी का सामना करना पर नपाल ने लगतार हो रहे H प्रभाविती इलाके के लोगों को परिसानी और बढ़ गई है घरों में पानी गुछने के बाद लोग नीजी और सरकारी नौब के सारे उच अस्थान पर सुरचित अटबंध है और अन जगों पर पलाइन करने लगे हैं इधर सब्त कोशी नदी में पानी के बहाब में लगतार उतार चड़ाब देखने को मिल रहा है बीती रात कोशी बेराज में 2,42,956 की उसे एक परतिस सकेंड की रफतार से पानी में तो 2,25,025 की उसे परतिस सकेंड की हिसाब से पानी जो है वहीं छोड़ा गया और कोशी बराज में 56 में से एक तालिस गेट फिलहाल खोल दिये गए हैं साथ साथ ये भी बताया जा रहा है कि कोशी नदी में ओवर फ्लो होने के कारण उदाइपूर के पास नगर पालका डूमरी बोट की बस्ती इस पानी की चपेट में आ गई है गंड़क नदी के जलस्तर बढ़ने से गुरुवार को तिरहुत तटबंध के भीतर भी सड़कों पर 2-3 फिट का पानी चड़ गया इस दोरान गरामनों के बीच में आवा गवन काफी समस्या का सामना करना पड़ा है वहीं बंजरा निजामत के महादलित बस्ती में पानी घूजाने के करना 50 से अधी के परिवारों को तिरहुत तटबंध पर सरत लेना पड़ा मध्यपूरा हजारी देवसर असली बंगरा निजात रूप छपड़ा पहाडपूर मनोरा थे खुसे पूर्वा, खुसे पूर्सी के गरामिनों ने बताया है कि 2000 हेक्टेर में लगे फसले पूरी तरीके से जलमग हो रही वहीं बाड़ की आसंका से गरामिन भैवी थे जलसन साथन विभाग के अनुसार गुरुवार को बानमिकी नगर बरात से गंड़क नदी में चालसनलाव 8-7 क्यूसक पानी छोड़ा गया बता दें कि फिछले दिनों उत्तर बिहार के सभी जिलों में हुई बारिस और उसके बाड़ नेपाल में हो रही बारिस के बाड़ जैसे हलात उत्पन हो गए कोसी गंगा गंड़क और बुड़ी गंडर के जलसन में लगातार बढ़ोतरी देखने को मिली है वहीं बागमती के जलस्तर में थोड़ी कमी जरूर देखने को मिली है मुझाफरपुर सहर के ब्रहमपूरा और बटलर रोड लीची बागान रेलवे कॉलनी बाइ इसके सटे महलों के घरों में पानी घूस गया जलनी कासी की पुर्ण विवस्ता नहीं होने के कारण घरों के अंदर भी घुटने तक का पानी प्रवेश कर गया है ऐसे में इन इलाकों में भी लोगों को भारी परिसानी का सामना करना पड़ रहा है जिस तरह से गंगा गंडक और बुड़ी गंडके नदियों के जलस्तर में लगातार बढ़ोतरी और नेपाल में हो रही बारिस के बा हो सके उचे अस्थानों तक पहुंचाया जा सके ताकि जान माल की छती नहों विहार और विहार से चुड़े और बेसें कबरों के लिए बने रहें विहारी नोच के साथ मुश्चित जे जाजद धन्यवाद